मित्रत का महध्व एक समय की बात है एक सुन्दर जंगल में एक चुडिया रहती थी वह जंगल की उची उची टहनियों पर बेटकर सुक्षान्ति से अपना समय बिताती थी वह जंगल की बहुत सुन्दर चेडिया थी जो हमेशा खुश रहती थी उसका एक खास दोस्क कॉवा था वो बहुत हुशार था कववा जंगल के सबसी पुद्धिमान पक्षवे में से एक था और उसे जंगल के सभी पक्षवे से बहुत प्यार था एक दिल चेडिया ने कववे को देखकर कहा कववा नहीं जा तुमने मुझसे दोस्ती क्यों कि तुम मेरे साथ क्यों बैटे हो मैं तो बस एक छोटी सी चिडिया हूँ तुम मुझसे बड़े और अनुबवी हो तुम तो उचे उचे जंगल में गुंदे हो जो मेरे उडान से बहतर है कववे ने मुस्कराते हुए कहा दुस्ती में उचाने कोई नहीं होता चिडिया हम सभी एक ही जंगल के राजारानी है और हमें इस जंगल में साथ मिलकर रहना चाहिए हम सभी पशुपक्षी एक परिवार है और इस जंगल को सुरुक्षित रखना हमारा करते व्या है जिडिया ने चिरिपिंग आवाज में कहा तुम मुझसे गए रहे हो कि हम सभी बराबर है परिंतु मुझसे तो तुम्हारे तुल्ला में कोई विशच बात नहीं है कोई ने अपनी हुशार से कहा चिरिया हर कोई अपनी खास्योट से अध्वदिय होता है तुम आस्मार में उर सकती हो और चीची कर सकती हो जो कोई भी नहीं कर सकता मेरी बात सुरो हमें आपसी मदद करनी चाहिए बपनी दोस्ती करनी की बज़ाए तुम सही कह रहे हो कोवा भईया हमें आपसी मदद करनी चाहिए इसके बात चीरिया और कोवे ने मिलकर जंगल में बहुत सी समस्योग का हल नेकाला एक बार उने एक बली से समशे आई जंगल में पानी की कमी हो रही थी चिडिया ने और कव्वें मिलकर एक तानब बनाने का निर्ने ले लिया वे सभी जंगल वासियों ने और मिलकर काम करने लगे। उनके मेरे से तालब बन गया और जंगल में पूना हरीयादी बन जंगल वासियों ने चीडिया और कोवे की मेहनत की सराहना की और उन्हें गर्वित मदरसे देखा इसके बाद वे दोनों ने समझा कि सची मुत्रता में ही वास्तलिक सुख है चिरिया ने कहा, कोवे भाईये, आपका हमेशे सहारा चाहिए, हम सभी को एक दूसरी की मदद कर ले ही चाहिए, ताकि हम सभी एक सुखे और शान्त जंगल में रह सके कोवे ने हस्ते में कहा, हाँ चिरिया, इसमें कोई संदेह नहीं है, मितरता में ही अस्भी कोवे ने जंगल में मितरता और साये तक की मिसाल प्रस्टू थी, उनकी इस कहाने से हमें यह सिखने को मिलता है, सच्ची मितरता में एक दूसरी की मदद करना और साथी बन कर काम करना ही सच्चा सुख है चिडिया और कोवा यह कहानी हमें बताती है कि सायता और मित्रता जीवन में कितने महतों पूर्ण है चिडिया और कोवा ने मिलकर जंगल में आने वादी समस्याओं का समतन के से निकाला इससे हमें यह सिखने को मिलता है कि जब हम मिलकर काम करते हैं तो हम स झाल झाल